एनसीईआरटी की पाठ्यपुस्तक Bhaswati द्वितीयो भागः द्वादशवर्गाय संस्कृतस्य पाठ्यपुस्तकम्।
पृष्ठ संख्या चौंतीस। पंचमः पाठः, Dauvarikasya Nishtha. प्रस्तुत पाठ शिवराज विजय नामक Sanskrit भाषा के प्रथम उपन्यास से लिया गया है, जिसके लेखक पंडित अंबिका दत्त व्यास हैं। व्यास जी का जन्म उस समय हुआ जब भारत पराधीनता की बेड़ियों में जकड़ा हुआ था। अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम असफल हो चुका था। जनता निराश हो चुकी थी। अंग्रेजों के अत्याचार बढ़ते जा रहे थे। ऐसे समय में स्वतंत्रता प्राप्ति की अलख जगाने के लिए जहां राजनैतिक मंच पर नेता सक्रिय थे, वहीं तत्कालीन लेखक भी इस कार्य में पीछे नहीं रहे। बंगाली भाषा में लिखे गए उपन्यासों की लोकप्रियता से प्रेरणा प्राप्त कर अंबिका दत्त व्यास ने Sanskrit भाषा में शिवराज विजय नामक उपन्यास की रचना की। इसमें लेखक ने शिवाजी एवं औरंगजेब के संघर्ष को आधार बनाया है। प्रस्तुत संपादित पाठ में दुर्ग के द्वारपाल की ईमानदारी तथा स्वामी भक्ति की महत्ता प्रतिपादित करते हुए बड़े ही नाटकीय ढंग से उसकी परीक्षा प्रदर्शित की गई है। इस पाठ के संवाद बड़े ही रोचक हैं तथा पाठक की उत्सुकता को सतत अक्षुण्ण बनाए रखते हैं।
संवृत्ते किंचिदन्धकारे भुशुण्डिं स्कन्धे निधाय निपुणं निरीक्षमाणः आगतप्रत्यागतं च विदधानः प्रतापदुर्गदौवारिकः कस्यापि पादक्षेपध्वनिम् इव अश्रौषित्। ततः स्थिरीभूय पुरतः पश्यन् सत्यपि दीपप्रकाशे कमपि अनवलोकयन् गम्भीरस्वरेण एवम् अवादीत्। पृष्ठ संख्या पैंतीस। कः कोत्र भो, कः कोत्र भोः इति।
अथ क्षणानन्तरं पुनः स एव पादध्वनिरश्रावीति भूयः साक्षेपम् अवोचत्। क एष माम् अनुत्तरयन् मुमूर्षुः समायाति बधिरः।
ततो दौवारिक शान्तो भव, किमिति व्यर्थं मुमूर्षुरिति बधिर इति च वदसि इति वक्तारम् अपश्यता एव आकर्णि मन्द्रस्वरमेदुरा वाणी।
अथ तत्किं नाज्ञायि अद्यापि भवता प्रभुवर्याणाम् आदेशो यद् दौवारिकेण प्रहरिणा वा त्रिःपृष्टोऽपि प्रत्युत्तरम् अददत् हन्तव्य इति। इत्येवं भाषमाणेन द्वास्थेन क्षम्यताम् एष आगच्छामि, आगत्य च निखिलं निवेदयामि इति कथयन् द्वादशवर्षेण केनापि भिक्षाबटुनानुगम्यमानः कोऽपि काषायवासाः धृततुम्बीपात्रः भव्यमूर्तिः सन्न्यासी दृष्टः। ततः तयोः एवम् अभूत् आलापः।
संन्यासी, कथम् अस्मान् सन्न्यासिनोऽपि कठोरभाषणैस्तिरस्करोषि?
दौवारिकः। भगवन्, सन्न्यासी तुरीयाश्रमसेवीति प्रणम्यते, परन्तु प्रभूणाम् आज्ञाम् उल्लङ्घ्य निजपरिचयम् अददत् एव आयाति इति आक्रुश्यते।
संन्यासी, सत्यं क्षान्तोऽयमपराधः, परं संन्यासिनो ब्रह्मचारिणः पण्डिताः स्त्रियो बालाश्च न किमपि प्रष्टव्याः, आत्मानम् अपरिचाययन्तोऽपि प्रवेष्टव्याः।
दौवारिकः। सन्न्यासिन्, सन्न्यासिन्, बहूक्तं विरम, न वयं दौवारिका ब्रह्मणः अपि आज्ञां प्रतीक्षामहे, केवलं महाराज शिववीरस्य आज्ञां वयं शिरसा वहाम। प्राह्णे महाराजस्य सन्ध्योपासनसमये भवादृशानां प्रवेशसमयो भवति, न तु रात्रौ।
संन्यासी, तत्किं कोऽपि न प्रविशति रात्रौ?
दौवारिकः साक्षेपं। कोऽपि कथं न प्रविशति? परिचिता वा प्राप्तपरिचयपत्रा वा आहूता वा प्रविशन्ति, न तु ये केऽपि समागता भवादृशाः।
संन्यासी, दौवारिक इत आयाहि, किमपि कर्णे कथयिष्यामि।
दौवारिकः तथा कृत्वा कथ्यताम्।
पृष्ठ संख्या छत्तीस। संन्यासी, यदि त्वं मां प्रविशन्तं न प्रतिरुन्धेः तदधुनैव परिष्कृतपारदभस्म तुभ्यं दद्यां, यथा त्वं गुञ्जामात्रेणापि द्वापञ्चाशत् संख्याकतुलापरिमितं ताम्रं सुवर्णं विधातुं शक्नुयाः।
दौवारिकः।
हंहो कपटसन्न्यासिन्, कथं विश्वासघातं स्वामिवञ्चनं च शिक्षयसि? ते केचन अन्ये भवन्ति नीचा, ये उत्कोचलोभेन स्वामिनं वञ्चयित्वा आत्मानम् अन्धतमसि पातयन्ति। न वयं शिवगणास्तादृशाः। सन्न्यासिनो हस्तं धृत्वा इतस्तु सत्यं कथय, कस्त्वं? कुत आयातः? केन वा प्रेषितः?
सन्न्यासी, अहं तु त्वां कस्यापि देशद्रोहिणो गूढचरं मन्ये। हस्तमाकृष्य तदागच्छ दुर्गाध्यक्षसमीपे स एव अभिज्ञाय त्वया यथोचितं व्यवहरिष्यति। ततः सन्न्यासी तु त्यज, नाहं पुनः आयास्यामि, नाहं पुनरेवं कथयिष्यामि, महाशयोऽसि दयस्व इति बहुधा अकथयत्। दौवारिकस्तु तमाकृष्य नयन्नेव प्रचलितः।
अथ दीपस्य समीपम् आगत्य सन्न्यासिना उक्तं, दौवारिक, न मां प्रत्यभिजानासि? ततः पुनर्निपुणं निरीक्षमाणो दौवारिकस्तं पर्यचिनोत्। आह, कथं श्रीमान् गौरसिंहः? आर्य, क्षम्यताम् अनुचितव्यवहार एतस्य ग्राम्यवराकस्य। तद् अवधार्य तस्य पृष्ठे हस्तं विन्यस्यन् सन्न्यासीरूपो गौरसिंहः समवोचत्।
दौवारिक, मया दृढं परीक्षितोऽसि, यथा योग्य एव पदे नियुक्तोऽसि। त्वादृक्षा एव वस्तुतः पुरस्कारभाजनानि भवन्ति, लोकद्वयं च विजयन्ति।
शब्दार्थाः टिप्पण्यश्च।
संवृते संवृत्ते
होने पर।
किंचिदंधकारे
किंचित अंधकारे, कुछ अंधेरा होने पर।
भुशुण्डीं
बंदूक को।
स्कंधे
कंधे पर।
पृष्ठ संख्या सैंतीस निधाय
रखकर। नि उपसर्ग धा धातु ल्यप् प्रत्यय।
निपुणम
भली भांति।
निरीक्षमाणः
देखते हुए। नि उपसर्ग ईक्ष धातु शानच प्रत्ययः।
आगत प्रत्यागतम
आना जाना।
विदधानः
अच्छी तरह जानते समझते हुए।
प्रतापदुर्गदौवारिकः
प्रतापदुर्ग का द्वारपाल। प्रतापदुर्गस्य दौवारिकः।
कस्यापि
किसी के।
कस्य अपि।
पादक्षेपध्वनिमिवाश्रौषीत्।
पादक्षेपध्वनिम् इव अश्रौषीत्। पादानां क्षेपस्य ध्वनिं पादक्षेपध्वनिं पैरों के रखने जैसी आवाज़ को सुना।
ततः स्थिरीभूय
तब स्थिर होकर, चौकन्ना होकर आगे
पुरतः पश्यन्
देखते हुए दृष्ट धातु शतृ प्रत्यय
सत्यपि
सती अपि की स्थिति में।
दीपप्रकाशे
दीपानाम प्रकाशे, दीप के प्रकाश में।
कमप्यनवलोकयन्।
कम अपि अनवलोकयन, किसी को न देखते हुए।
अवादीत्।
बोला,
कः कोऽत्र भोः?
कह कह, अत्र, हे, कौन कौन है यहाँ?
अथ
इसके बाद फिर
क्षणानन्तरं
क्षणस्य अनंतरम फिर सह एव, वही
पुनः स एव पादध्वनिरश्रावीति
पादध्वनिः अश्रावि इति, पादध्वनिः अश्रावि इति, पदध्वनि सुनी गई।
साक्षेपमवोचत्।
साक्षेपम अवोचत, डांटते हुए कहा,
क एष मामनुत्तरयन्
कह एषः माम अनुत्तरयन, यह कौन मुझे बिना उत्तर दिए?
मुमूर्षुः।
मृत्यु का इच्छुक।
पृष्ठ संख्या अड़तीस।
समायाति।
चला आ रहा है।
बधिरः।
बहरा।
दौवारिक।
हे द्वारपाल,
शांतो भव।
शांतः भव, शांत होइए।
किमिति?
किम इति, यह क्या?
व्यर्थम।
व्यर्थ ही
वदसि।
कह रहे हो।
वक्तारमपश्यतैवाकर्णि।
वक्तारम अपश्यता एव आकर्णि, बोलने वाले को न देखते हुए सुना।
अपश्यता।
दृश्य धातु क्षत्रि प्रत्यय तृतीया एक वचन नई अर्थ में न देखते हुए के द्वारा वक्ता को
वक्तारम। आकर्णि।
सुना गया।
मंद्रस्वरमेदुरावाणी।
मंद्रस्वरेण मेदुरावाणी, गंभीर स्वर से परिपूर्ण।
नाज्ञायि।
न अज्ञाई, नहीं पहचाना गया।
त्रिःपृष्टोऽपि।
त्रिः पृष्ठः अपि, तीन बार पूछे जाने पर भी।
प्रत्युत्तरमददत्।
प्रत्युत्तरम अददत, उत्तर न दिए जाने वाला।
हन्तव्यः।
वध्य है।
इत्येवं।
इति एवं इस प्रकार
भाषमाणेन।
भाष धातु शानच प्रत्यय बोलते हुए के द्वारा।
द्वःस्थेन।
द्वार पर स्थित से द्वारे स्थितः यः सः तेन।
क्षम्यतामेषः।
क्षम्यताम एषः क्षमा करे यः।
भिक्षावटुनानुगम्यमानः।
भिक्षाबटुना अनुगम्यमानः भिक्षुक ब्रह्मचारी द्वारा अनुगमन किया जाता हुआ।
काषायवासाः।
काषायाणि वासांसि धारयति यः सः काषाय वस्त्रधारी।
ततस्तयोरेवमभूदालापः।
ततः तयोः एवं अभूत आलापः। तब उन दोनों में इस प्रकार का वार्तालाप हुआ। पृष्ठ संख्या उनचालीस। सन्यासिनोपि
सन्न्यासिनः अपि।
कठोर भाषणैस्तिरस्करोषि
कठोरभाषणैः तिरस्करोषि। कठोराणि च तानि भाषणानि तैः। कठोर भाषणों से तिरस्कृत कर रहे हो।
तुरीयाश्रम सेवीति।
तुरीया आश्रमसेवी इति। तुरीय आश्रमसेवी इति। तुरीयः च असौ आश्रमः। तम सेवते यः सः। चतुर्थ आश्रम का अनुपालन करने वाले।
प्रभूणामाज्ञामुल्लंघ्य
प्रभूणाम आज्ञाम उल्लंघ्य। राजा की आज्ञा का उल्लंघन करके।
निज परिचयमददेवायातीत्याक्रुश्यते।
निज परिचयम अददत एव आयाति इति आक्रुश्यते। अपना परिचय न देते हुए ही चले आ रहे हो, अतः क्रोध किया जा रहा है।
क्षान्तोऽयमपराधः।
क्षांतः अयम अपराधः। यह अपराध क्षमा किया गया।
आत्मानमपरिचाययन्तोऽपि
आत्मानम अपरिचाययन्तः अपि अपना परिचय न दिए जाने पर भी।
प्रवेष्टव्याः।
प्र उपसर्ग विष धातु णिच प्रत्यय तव्यत प्रत्यय प्रविष्ट करवा देना चाहिए।
बहूक्तम।
बहु उक्तम बहुत बोल दिया।
प्रवेश समयः
प्रवेशस्य समयः प्रवेश का समय।
प्राप्त परिचय पत्राः।
प्राप्तानि परिचयपत्राणि यैः ते, जिन्होंने परिचय पत्र प्राप्त कर लिए हैं।
प्रतिरुन्धेः
रोको।
उत्कोचलोभेन
उत्कोचस्य लोभेन, घूस के लोभ से।
पर्यचिनोत्।
पहचान लिया।
पृष्ठ संख्या चालीस, अभ्यासः। पहला प्रश्न, एक पदेन उत्तरत।
क। प्रतापदुर्गदौवारिकः कस्य ध्वनिम् इव अशौषीत्?
ख, काषायवासाः धृततुम्बीपात्रः भव्यमूर्तिः इति एते शब्दाः कस्य विशेषणानि सन्ति?
ग। कः तुरीयाश्रमसेवी अस्ति?
घ, महाराजस्य सन्ध्योपासनसमयः कदा भवति?
ङ। के उत्कोचलोभेन स्वामिनं वञ्चयन्ति?
च, त्यज, नाहं पुनरायास्यामि, नाहं पुनरेवं कथयिष्यामि, महाशयोऽसि, दयस्व इति कः अवदत्?
छ। Dauvarikasya Nishtha केन परीक्षिता?
प्रश्न दो, एकवाक्येन उत्तरं दीयताम्।
क। रात्रौ के के प्रविशन्ति?
ख, दीपस्य समीपमागत्य सन्यासिना किम् उक्तम्?
ग। महाराजं प्रत्यभिज्ञाय दौवारिकः किमवदत्?
घ, कः कं कठोरभाषणैः तिरस्करोति?
ङ। Dauvarikasya Nishtha अयं पाठः कस्मात् ग्रन्थात् गृहीतः?
च, शिवगणाः कीदृशाः आसन्?
छ। दौवारिकः सन्न्यासिनं कम् अमन्यत?
प्रश्न तीन, प्रश्ननिर्माणं रेखांकितपदानि आधृत्य कुरुत।
क। महाराज शिववीरस्य आज्ञां वयं शिरसा वहामः। अत्र रेखाङ्कितं पदमस्ति महाराज शिववीरस्य।
ख, नीचाः उत्कोचलोभेन स्वामिनं वञ्चयित्वा आत्मानम् अन्धतमसे पातयन्ति। अत्र नीचाः इति रेखांकितं पदम्।
ग। दुर्गाध्यक्षः एव यथोचितं व्यवहरिष्यति। अत्र दुर्गाध्यक्षः रेखाङ्कितं पदमस्ति।
घ, दौवारिकः संन्यासिनम् आकृष्य नयन्नेव प्रचलितः। अत्र संन्यासिनम् इति रेखांकितं पदम्।
ङ। Dauvarikasya पृष्ठे हस्तं विन्यस्यन् सन्न्यासीरूपो गौरसिंहः अवदत्। अत्र Dauvarikasya इति रेखाङ्कितं पदमस्ति।
च दीपस्य समीपमागत्य सन्न्यासिना उक्तम्। अत्र सन्न्यासिना इति रेखांकितं पदम्।
छ। सन्न्यासी तुरीयाश्रमसेवी इति प्रणम्यते। अत्र सन्न्यासी इति रेखाङ्कितं पदमस्ति।
ज प्रतापदुर्गदौवारिकः कस्यापि पादक्षेपध्वनिम् अश्रौषीत्। पादक्षेपध्वनिम् इति अत्र रेखांकितं पदम्। पृष्ठ संख्या इकतालीस, प्रश्न चार, समास विग्रहः क्रियताम्।
क। प्रतापदुर्गदौवारिकः।
ख दीपप्रकाशे,
ग। क्षणानन्तरम्।
घ पादध्वनिः,
ङ। द्वास्थेन।
च कठोरभाषणैः।
छ। गम्भीरस्वरेण।
प्रश्न पाँच, संधिच्छेदः क्रियताम्।
क। किञ्चिदन्धकारे।
ख शान्तो भव,
ग। अद्यापि।
घ इत्येवं,
ङ। कोत्र।
च तदधुनैव,
छ। क्षान्तोऽयमपराधः।
ज बहूक्तम्,
प्रश्न संख्या छः। उपसर्ग प्रकृति प्रकृति प्रत्यय विभागं दर्शयत।
क निधाय,
ख। प्रत्यागतम्।
ग विदधानः,
घ। निरीक्षमाणः।
ङ भाषमाणेन,
च। अभिज्ञाय।
छ पश्यन्।
ज। अनुत्तरयन्।
प्रश्न संख्या सात, विशेषणं विशेष्येन सह योजयत। अत्र स्तंभद्वयं, प्रथमे स्तंभे विशेषणानि पदानि, द्वितीये स्तंभे विशेष्याणि पदानि सन्ति। तर्हि विशेषणानि गम्भीरेण, मुमूर्षुः, कठोरैः, परिष्कृतं, कपटी, उत्कोचलोभी, देशद्रोहिणः, आहूताः।
विशेष्याणि पदानि। जनः, गूढचरः, पारदभस्म, स्वरेण, भाषणैः, अभ्यागताः, सन्न्यासिन्, नीचः।
पृष्ठ संख्या बयालीस, योग्यता विस्तारः।
दाता प्रबन्धः काव्यनामभाक्। दृश्यं श्रव्यमिति द्वेधा तत्काव्यं परिकीर्तितम्।
काव्यस्य प्रकाराः गद्यपद्यभेदेन आकारभेदेन च।
गद्यं पद्यं तथा गद्य पद्यं श्राव्यमिति त्रिधा। सन्दर्भग्रन्थभेदेन प्रत्येकं तद्विधा भवेत्। अल्पः सन्दर्भ इत्युक्तः पत्रं वापि स्तवो यथा। ग्रन्थस्तु बृहदाकारो लोके पुस्तकनामभाक्। गद्यैर्विद्योतितं यत् स्याद् गद्यकाव्यं तदीरितं। ग्रन्थरूपं तदेवात्र श्रव्यं किञ्चिन्निरूप्यते। उपन्यासपदेनापि तदेव परिकथ्यते। यथा कादम्बरी यद्वा शिवराजविजयो मम।
इतर शुद्ध गद्य काव्य लेखकाः।
अस्माकं महामान्याः धन्याः सुबन्धुबाणदण्डिनो महाकवयो वासवदत्ता कादम्बरी दशकुमारचरितानि सुधा मधुराणि सदा सदनुभव्यानि गद्यकाव्यानि विरच्य भारतवर्षं सबहुमानमकुर्वन्।
अधोलिखितानां पदानां समानार्थानि पदानि पाठे अन्वेष्टव्यानि।
टहलकदमी
टेकिंग राउंड.
कौन है उधर?
Who's there?
पैरों की आहट।
पदचाप।
और इसके साथ ही ये पांचवा पाठ यहीं पर संपन्न होता है।
प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.